Desert Soul में आप हर बार राजस्थान के किसी एक प्रतिभाशाली साहित्यकार से मुखातिब होते हैं। पिछली बार हमारे साथ थे हरिराम जी मीणा और इस बार हिंदी के वरिष्ठ कवि श्री गोविंद माथुर मेरे साथ हैं। गोविंद माथुर मूलतः जयपुर के ही निवासी हैं, यहीं पैदा हुए, यहीं आपकी शिक्षा दीक्षा पूरी हुई। राजस्थान विश्वविद्यालय से आपने पॉलिटिकल साइंस में एमए किया, विधि में स्नातक हुए और उसके साथ ही साहित्य में भी आपकी बराबर दिलचस्पी शुरू से रही है। गोविंद माथुर यूँ तो कई विधाओं में काम करते रहे हैं, लेकिन इनकी मुख्य विधा कविता रही है। काव्य विधा में इनके करीब आधा दर्जन संकलन है और कहानी का भी एक संकलन है। इन्होंने कहानियों पर काफ़ी काम किया है। एक संपादक के रूप में गोविंद माथुर की अपनी अलग पहचान है। वे अक्सर पत्रिका का पिछले एक लंबे अरसे से संपादन कर रहे हैं हेतु भारद्वाज जी के साथ। गोविंद माथुर से मेरा व्यक्तिगत परिचय भी बहुत पुराना है। मैं जब कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो उसी ज़माने में गोविंद माथुर भी स्नातक थे और एक अच्छे कवि के रूप में, एक लेखक के रूप में गोविंद माथुर की इस शहर में उस ज़माने में भी अपनी एक पहचान थी। एक चर्चा में वे शामिल रहते थे, आयोजनों में शामिल रहते थे, खासतौर से जो कवि गोष्ठियाँ होती थी उसमें गोविंद माथुर की उपस्थिति को सब लोगों ने लक्षित किया। उस पूरे पर गोविंद माथुर जी स्वयं ज़्यादा बेहतर तरीके से बताएंगे। सबसे पहले तो हम गोविंद जी का स्वागत करते हैं। <laughs> बहुत बहुत स्वागत गोविंद जी। आज आप Desert Soul के इस आयोजन में हमारे साथ हैं और इसे कला संस्कृति से जुड़े सभी लोग बहुत उत्साह से सुनते हैं। हमारा ये जो फोरम है इसमें जितनी तमाम कलाएं हैं, जो फाइन आर्ट्स है, संगीत है, नाटक है, इन तमाम विधाओं से जुड़े लोग हैं और इन्हीं में जो साहित्य की विधा है उनसे जुड़े लोगों का भी इसमें काफ़ी अच्छा इसकी सक्रियता है। <clears throat> उसी क्रम में हमारा इस Desert Soul आज आपसे संवाद पर केंद्रित है। सबसे पहले तो मैं आपसे यही जिज्ञासा है मेरी, और क्योंकि कोई भी लेखक या कलाकार कोई बनता है तो उसकी शुरुआत बहुत पहले उसके बचपन में कहिए, उसके शिक्षा काल में ही शुरू हो जाती है। थोड़ा मैं जानना चाहूँगा कि किस तरह का बचपन का आपका माहौल रहा, किस तरह की प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा रही, कौन लोग रहे जिन्होंने आपको धीरे धीरे इस कला साहित्य की तरफ उत्साहित किया, थोड़ा इसकी जानकारी दें।
पढ़ने में रुचि तो मेरी शुरू से ही थी, साहित्य पढ़ने में।
जी।
मतलब जैसे मेरा जो बचपन था वो एक अभावग्रस्त बचपन आप कह सकते हैं उस तरह से था।
हम्म। हम्म।
तो मेरी रुचि खेलने कूदने में बहुत कम थी।
हम्म।
मैं हम मेरी जो पढ़ने में जो रुचि हुई उसमें प्रमुख भूमिका एक वाचनालय की है।
हम्म।
शहर में जो हमारा घर है उसके नीचे ही एक सार्वजनिक वाचनालय हुआ करता था।
हम्म। हाँ, खजानों के रास्ते में उस तरह का वो था जी।
हाँ, खजाने वालों के रास्ते में जहाँ हमारा पैतृक घर है, तो बिल्कुल घर के नीचे ही एक सार्वजनिक वाचनालय था।
हाँ। हम्म।
अच्छा, उस ज़माने में क्या कि हर चौकड़ी में एक सार्वजनिक वाचनालय हुआ करता था सरकार की तरफ से।
हम्म।
तो मैं उसमें बैठने लगा, तो उस वाचनालय के अंदर अखबार तो आते ही थे, हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू के भी अखबार आते थे और कुछ पत्रिकाएं भी आती थी, जैसे धर्मयुग, साप्ताहिक उस्ताद।
हम्म। हम्म।
लेकिन उनके साथ साथ ही बच्चों की पत्रिकाएं भी आती थी। उस ज़माने में बाल भारती, चंदा मामा और वानर जैसी पत्रिकाएं बच्चों की।
जी जी जी।
तो जब से भी अक्षर ज्ञान हुआ, मतलब जैसे स्कूल में आने होने के बाद, यानी कि आप देखिएगा कि आप नौ दस साल की उम्र में जब आप कुछ समझने लगते हैं पढ़ने पढ़ने के हिसाब से, मैंने लाइब्रेरी में बैठना शुरू किया बिल्कुल घर के बाहर।
हम्म। हम्म।
तो पहले तो हम अखबार उलटते रहते थे, अब ये देखा वो देखा, मैगजीन देख, केवल देख दाख किया जाया करते थे।
हम्म।
फिर धीरे धीरे रुचि हुई, जो पत्रिकाएं जो बच्चों वाली देखी ना, उनमें रुचि उत्पन्न हुई, वो मैं पढ़ने लगा कहानियाँ।
हम्म।
तो उसमें मुझे रुचि बढ़ी इस बारे में। फिर साप्ताहिक हिंदुस्तान और धर्मयुग भी हम देखने लगे, हालांकि समझ में कम आता था लेकिन उसको पढ़ते थे, पढ़ाई उस तरह से।
हम्म। हम्म। जी जी।
तो प्रारंभ में मेरी जो रुचि हुई वो कहानी में हुई। ये कहानी पढ़ने में मुझे काफ़ी रुचि थी और उसी वाचनालय के अंदर कुछ किताबें भी आती थी, जो हालांकि हमारे जो इंचार्ज थे वहाँ के, वो बच्चों को किताबें देते नहीं थे, बोले भाई बच्चे क्या पढ़ेंगे।
अच्छा। हम्म।
लेकिन कई बार क्या है, चूँकि हम एक ढंग से देखा जाए तो वहीं के रहने वाले हैं, तो फिर वो दे दिया करते थे कई बार। तो मैंने वहाँ पढ़ना शुरू किया।
हम्म।
उसको उसी दौरान अपने की बात है कि छोटी छोटी कहानियाँ भी लिखना शुरू किया।
अच्छा।
उस वक्त जो हमारे दैनिक अखबार,
ये मतलब जब आप स्कूल में थे तब तब की बात करें?
हाँ, मिडिल स्कूल में ये था कि तब की बात मैं कर रहा हूँ।
अच्छा। हम्म।
तो छोटी छोटी कहानियाँ वैसे होती थी, मतलब कोई वैसे थोड़ी क्या था कि उस ज़माने में जो अपने प्रमुख समाचार पत्र जयपुर से निकलते थे, उसमें एक तो हुआ करता था राष्ट्रदूत और एक होती थी लोकवाणी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ये दो अखबार काफ़ी प्रमुख थे। तो उनमें जो रविवार का पृष्ठ आता था, तो उसके अंदर कुछ बच्चों की दुनिया के स्तंभ भी हुआ करते थे।
हम्म।
तो वो भी हम पढ़ा करते थे तो उनको देख करके मैंने भी लिखना शुरू किया।
शुरू किया।
कुछ सुनी हुई कहानियाँ कुछ बनाई हुई किस ढंग से लिखना शुरू किया और फिर ये सोचा कि इसको छपनी भी चाहिए।
हम्म।
तो हम तो मैं क्या करता था कि घर में बैठ के पहले तो उनको लिखता एक कागज़ पे और फिर राजदूत का दफ्तर उन दिनों हल्दियों के रास्ते में हुआ करता था।
जी।
बहुत पुरानी बात है, हल्दियों के रास्ते में हुआ करता था।
बहुत पुरानी बात है।
वो जो कि हमारे घर से काफ़ी दूर था लेकिन उस, हम पैदल पैदल में वहाँ जाता और बाहर ही जो है मैंने कहा, मैं संपादक जी से मिलना है मुझे।
अच्छा। जी। हम्म।
तो बाहर जो चौकीदार या कोई भी होते हुए बोले, क्या काम है? मैंने कहा, रचना देनी है कि दे जाओ वहीं।
हम्म।
मैं कई बार कहता नहीं उनसे कि नहीं नहीं दे जाओ तुम। तो हम उसको रचना दे के आ जाते थे। लेकिन मन में एक वहम रहता था, अब पता नहीं ये छपेगी <laughs> या नहीं छपेगी, कोई बात नहीं। लेकिन मैं ये देखा दो तीन हफ़्ते बाद जो है वो उसे प्रकाशित प्रकाशित हो इसी तरह लोकवाणी में दे आए थे।
आ जाती थी प्रकाशित हो। हम्म।
लोकवाणी उन दोनों चौड़ा रास्ते में हुआ करता था।
हम्म।
ये दोनों का प्रमुख थे। तो वहाँ से मेरे को एक लिखने का और छपने का शौक पैदा हुआ। अब मिडिल स्कूल में हमारे
यानी ये हायर सेकेंडरी तक की बात है?
अभी तक मैं मिडिल की बात कर रहा हूँ, हायर सेकेंडरी आगे बढ़ रहा हूँ।
अच्छा ओके। जी जी।
तो मिडिल स्कूल में क्या था कि हमारा हमारा जो स्कूल था वो हमारे ही मोहल्ले में था कायस्थ पाठशाला, जिसका नाम फिर चित्रगुप्त मिडिल स्कूल हुआ।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ।
तो उसके अंदर भी एक छोटी मोटी लाइब्रेरी हुआ करती थी, वहाँ कुछ किताबें मंगवाते थे मतलब।
हम्म।
तो वहाँ पर जो एक बार कुछ किताबें आई, उनमें प्रेमचंद की निर्मला और सेवा सदन, ये दो किताबें।
हम्म।
अब वो देखा जाए तो वो टीचर थे, वही पढ़ते थे, अब आठवीं क्लास तक के बच्चे इतना क्या पढ़ेंगे।
हम्म
लेकिन जब एक बार मैं, मैंने ज़बरदस्ती कहा कि ये किताब मैं लेके जाऊँगा, फिर मैं घर ले गया तो मैंने उस वक्त, उस टाइम में सेवा सदन और निर्मला पढ़ा मतलब और प्रेमचंद का पहला।
वाह। प्रेमचंद का पहला उपन्यास है सेवा सदन जी।
तो मेरा पहला जो बड़ा उपन्यास है, कहानी पढ़ना है, वो इससे शुरुआत हुई।
हम्म
फिर जब हायर सेकेंडरी स्कूल में आए, हाई स्कूल में आने के बाद मैंने फिर कहानियाँ थोड़ी बड़ी लिखना शुरू किया था। तो उस ज़माने में स्कूल और कॉलेज में या कॉलेजों में मैगज़ीन निकला करती थी स्कूल कॉलेज के।
हम्म।
तो हमारे जो मैं पढ़ता था जिस स्कूल में, दरबार हायर सेकेंडरी स्कूल में, वहाँ की सालाना मैगजीन निकलती थी। तो एक बार नोटिस बोर्ड पे नोटिस आया कि भाई इस मैगजीन के लिए कोई भी छात्र अपनी रचना देना चाहे तो दें। तो मैंने एक कहानी लिख करके मैं ऑफिस में दे आया था।
बहुत अच्छी। हम्म
कुछ दिनों बाद क्या हुआ कि जो इंचार्ज थे, जो संपादक थे पत्रिका के टीचर, उन्होंने कहानियाँ वगैरह देखी हुई छांट रहे होंगे वो, तो उन्होंने मेरी कहानी पढ़ी तो फिर उनको बड़ा जी वो लगा कि ये कहानी किसकी है, तो मेरे को बुलवाया।
हम्म।
मुझको उन्होंने बुलाया और पूछा कि भाई ये कहानी, अरे टीचर उस ज़माने में ऐसे बोलते ये कहानी तूने लिखी है?
हम्म हम्म
मैंने कहा हाँ मैंने। फिर झूठ बोलता है? मैंने कहा नहीं नहीं मैंने लिखी है झूठ। कि नहीं नहीं मैं मान ही नहीं सकता तुमने, ज़रूर कहीं से नकल करी होगी।
हम्म
अब मैं अब मैं मेरे पास कोई जवाब नहीं मैंने कहा मैंने वो माने ही नहीं।
हम्म।
तो उनका अच्छा एक काम करो कि मैं तुमको एक रूपरेखा बना के देता हूँ इस पे तुम एक कहानी लिख के लाओ एक हफ़्ते में फिर मैं देखूँगा।
हम्म।
तो एक हफ़्ते भर बाद मैंने एक कहानी और लिखी और उनको दे आया।
हम्म।
तो उनको थोड़ा आश्चर्य हुआ लेकिन खुश भी हुए बोले क्या है? उन्होंने फिर मैगजीन में मेरी दोनों कहानियाँ छापी।
बहुत अच्छी।
अब आपको जान के राजा वो टीचर कौन थे?
हम्म।
उस वो टीचर थे बिशन सिंह शेखावत।
अच्छा वाह।
वो तो बिशन सिंह जी थे और उस टाइम तक तो हम भी उनको वैसे नहीं जानते थे क्या है। तो वो हमारे उस संपादक हुआ करते थे उसके उसके वो थे। तो अब मेरी थोड़ी झिझक खुली उनसे तो एक बार क्या हुआ कि स्कूल की जब छुट्टी हुई तो वो साइकिल लेके जा रहे थे और मैं भी छुट्टी नहीं तो मैं उनके साथ गया। मैं कहता मुझे छात्र संपादक बनना है। अच्छा छात्र संपादक बनना है हाँ। किधर जाओगे? मैंने कहा इधर। और उनको जाना था उधर वो उधर चले गए मुझे छोड़ गए। उधर संपादक मुझे नहीं बना। वो बोला कि नहीं बनाया उन्होंने।
हम्म।
उनका अब इसको क्या बनाया अभी तो इस तरह की घटनाएँ।
हम्म।
फिर ऐसे ही कॉलेज में आने के बाद ये हुआ कि वहाँ भी मैगजीन्स वगैरह में लिखना शुरू किया।
जी जी।
वहाँ तो फिर कॉलेज आने के बाद थोड़ी परिपक्वता आ गई थी तो वो उसमें भी मैगजीन छपते रहे।
हम्म।
तो हाँ
कॉलेज में जब आप आए तो ये तो कॉलेज तो यूनिवर्सिटी से बाहर जो कॉलेज होते थे उन्हीं में थे या यूनिवर्सिटी कैंपस में?
बाहर बाहर था बाहर था बाहर था।
बाहर जी।
तो वह पहले हर कॉलेज में निकलती थी मैगजीन बाहर था।
जी जी। हाँ हाँ।
तो वहाँ से फिर वो जो पीरियड था कॉलेज का पीरियड उसमें क्या था कि कहानी तो मेरी चली रही थी।
हाँ हम्म।
उसी वक्त क्या उन्हीं उसी दौरान हमने कॉफ़ी हाउस जाना शुरू किया। एम आई रोड पे जो इंडियन कॉफ़ी हाउस है और जैसा कि आप जानते हैं इस बात को कि कॉफ़ी हाउस हमेशा साहित्यकारों का एक हाँ सब लोगों हाँ मुख्य केंद्र था।
जी जी हाँ। हम्म। हाँ पढ़े लिखे बुद्धिजीवी लोगों का तो मुख, मुख्य केंद्र माना जाता था। हम्म।
तो उस ज़माने में कॉफ़ी हाउस में केवल साहित्यकार ही नहीं दूसरे कलाकार भी आया करते नाटक वाले भी आते थे संगीत वाले भी कुछ राजनीतिक भी आया करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक माहौल वहाँ ये था। तो हम उस माहौल में जब गए तो वहाँ शहर के बड़े साहित्यकारों से परिचय हुआ उस वक्त।
हम्म। हम्म। हम्म,
तो उन उन लोगों में जैसे तारा प्रकाश जी थे भारत भार्गव थे वीर सक्सेना थे एक गीतकार हुआ करते थे छोटू खान निर्मल वो बैठा करते थे हरिराम जी आचार्य थे ये लोग आया करते थे।
जी। हम्म। जी जी जी। हम्म।
तो एक बार क्या हुआ कि इन सब लोगों ने मिलके अच्छा उसी ज़माने में क्या है कि वहाँ काफ़ी उसमें बाहर से आने वाले भी सारे आते थे।
हम्म।
हरीश जी आया करते थे हरीश बदानी खूब आया करते थे प्रकाश प्रकाश जैन आया करते थे हाँ।
हम्म हम्म। हरीश जी प्रकाश जैन आते थे जी।
तो ये लोग ये लोग सीनियर लोग थे तो हम इनके साथ बैठते तो कुछ सीखने को मिलता था नई चीज़ें जानने को मिलता था क्या है क्या नहीं।
हाँ। हम्म।
एक बार ऐसा तय हुआ कि ये हमारे जो सीनियर्स हैं वीर सक्सेना भारत भार्गव वगैरह इन्होंने कहा कि भाई ये जो नए लोग आ रहे हैं काफ़ी लोग आते थे कि इनकी एक काव्य गोष्ठी करवाई जाए जिससे कि इनका परिचय हो लोगों में।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने क्या कॉफ़ी हाउस के ऊपर वाले हॉल में उस ज़माने में होम्योपैथी कॉलेज चला करता था।
अच्छा।
होम्योपैथी कॉलेज पहले वहीं चलता था। तो उस शाम के टाइम उन्होंने उनसे वो हॉल लिया ऊपर वाला और एक काव्य गोष्ठी आयोजित की जिसमें सारे सीनियर्स तो थे ही और बाईस युवा कवि उसमें कविता पढ़ रहे थे।
हम्म। वाह। हम्म।
तो मैंने भी मतलब कविता लिखना शुरू ही किया था। कहानी से थोड़ा मैं क्योंकि वहाँ कॉफ़ी हाउस में बैठने से उस माहौल से क्या हुआ कि मुझे भी कविता में रुचि हुई मैंने लिखना शुरू किया।
हम्म।
तो वो जो काव्य गोष्ठी हुई वो एक महत्वपूर्ण काव्य गोष्ठी थी मैं ये मानता हूँ।
हम्म।
उस काव्य गोष्ठी में बाईस युवा कवियों ने तो काव्य पाठ किया और उसके बाद उस कवि गोष्ठी का प्रचार भी किया।
हम्म।
जैसे तारा प्रकाश जी ने एक लेख लिखा उसको और उस कवि गोष्ठी को उन्होंने क्रुद्ध कविता का नाम दिया।
हम्म। अच्छा।
और आपको पता है जैसे सिक्सटीज में कविताओं का आंदोलन चल रहा था कोई हाँ उसी हाँ और उसी दौरान आपसे मुलाकात हुई थी।
जी जी। मैं भी उसी उसी दौर का हूँ उसी टम जी जी जी।
वही दौर था जब आपसे कॉफ़ी हाउस में मुलाकात हुई आप जयपुर में थे।
जी। हम्म।
तो वही वो दौर ऐसा था कि जब कविता में आंदोलन चल रहे थे कहानी में भी चल रहे थे कि ये सब ये ठोस कविता है यह कविता है ये शमशानी पीढ़ी की कविता है ये वो कविता है ये नक्सल कविता है।
हम्म। जी। हम्म।
तो उन्होंने उसके प्रभाव में उसका नाम दिया क्रुद्ध कविता।
हम्म।
तो एक माहौल वैसा बना तो वो उसका प्रचार भी हुआ लेकिन वो खैर आंदोलन तो ज़्यादा चलना नहीं था। तो उस काव्य गोष्ठी के अंदर आप ये देखिए कि दो कवि एक तो हेमंत श्रेष्ठ और एक तेज सिंह जोधा इनको बहुत प्रशंसा मिली इनकी कविताओं को।
हम्म। हम्म। हम्म।
आगे जाके आप जानते हैं दोनों अपना स्थापित किया पहचान बनाई दोनों ने और आज अच्छे कवियों में उनका शुमार होता है।
बिल्कुल बिल्कुल उन्होंने अपनी एक पहचान बनाई। जी। हम्म।
अब उसी गोष्ठी से फिर मैं कविता मेरी मुख्य धारा बन गई।
बहुत अच्छी। गोविंद जी मेरी दिलचस्पी ये है कि आपने कविता में या कहानी में रुचि तो ली लेकिन आपकी जो फॉर्मल पढ़ाई खासतौर से जो स्नातकोत्तर लेवल पर होती है वो पॉलिटिकल साइंस में आपने एमए किया या जैसे आपने लॉ किया तो इस दोनों में मतलब तालमेल कैसे रही? आपकी हिंदी साहित्य में सीधे एमए करने की इच्छा नहीं हुई?
देखिए मैं उससे भी पीछे की बात कर रहा हूँ आपसे।
जी जी।
दरअसल क्या था कि मैंने हायर सेकेंडरी में मेरे पास साइंस मैथ्स थी,
ओ
लेकिन साइंस मैथ्स में फिर ज़्यादा मेरी रुचि नहीं रही, वो चल नहीं पाई, तो फिर मैंने आर्ट्स लिए।
हम्म हम्म। अच्छा।
और फिर मैंने जब बीए किया तो उसमें मेरे ये हिंदी सब्जेक्ट था ऑप्शनल में, तो हिंदी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस ये मेरा था।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद क्या हुआ कि जब मेरे पढ़ाई में भी थोड़ा गैप है और उसमें भी, तो बीए के बाद फिर जो है मुझे नौकरी की तरह की आवश्यकता ज़्यादा महसूस हुई।
ओके।
पारिवारिक परिस्थितियों के कारण हम तो फिर मैं नौकरी करने लग गया था मतलब, और मैं रेगुलर नहीं पढ़ा बाद में।
हम्म। हम्म। ओके।
बीए के बाद रेगुलर से मतलब मैंने कॉलेज वगैरह में एडमिशन नहीं लिया था।
हम्म।
उसके बाद नौकरी लगने के बाद क्या होता कि राजस्थान यूनिवर्सिटी ने एक पाठ्यक्रम शुरू किया था, उसका जो अपने जिसे वो, वो कहते हैं पत्राचार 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 पाठ्यक्रम।
पत्राचार वाला या? हाँ हाँ पत्राचार वाला हम्म,
तो उस वक्त उन्होंने पत्राचार पाठ्यक्रम में केवल दो सब्जेक्ट एमए में शुरू किए थे।
ओ
वो था हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस।
अच्छा।
तो मैंने नौकरी में रहते हुए पत्राचार पाठ्यक्रम, फिर मैंने देखो उसकी हिस्ट्री के बजाय पॉलिटिकल साइंस में, ये वजह थी कि मैंने पॉलिटिकल साइंस में मैंने किया।
पॉलिटिकल साइंस में किया ये वजह। हम्म
और उसके बाद फिर जब उस मैं बाहर भी रहा नौकरी में, जब जयपुर आया तो फिर मैंने लॉ भी ज्वाइन कर लिया।
हम्म
मॉर्निंग क्लासें चलती थी उस ज़माने में, तो उसके साथ मैंने लॉ भी किया।
हम्म हम्म।
इसलिए
आपने जब ये लेखन शुरू किया तो कुछ आप बता पाएँगे कि किस तरह के लेखक आपकी पसंद में पहली पंक्ति में आते थे जिनसे आपने भी कुछ सीखा या उत्साहित हुए उससे?
हाँ मैं तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जैसे लाइब्रेरीज की बात कर रहा था मैं बात, तो जब हम हायर सेकेंडरी में आए ना, तो उसके बाद चौड़ा रास्ता में जो सार्वजनिक पुस्तकालय आज भी है, मैं उसमें जाने लगा।
हाँ। हाँ। हम्म।
और गर्मियों की छुट्टी में कुछ लोग खेलते हैं, कुछ क्या करते हैं, मैं पढ़ता था केवल।
जी।
तो मैं वहाँ दिन में चला जाता था और करीब पाँच छः घंटे बैठ वहाँ मैं बैठा करता था पब्लिक लाइब्रेरी में। और वहाँ तो आप देखिए कि हमें पता है पुस्तकों का ढेर था, साहित्य का, इनका सभी कविताएं भी थी साहित्य।
हम्म हम्म
तो वहाँ मैंने जब मेरी मैंने पढ़ना शुरू किया ना उपन्यास, तो सबसे पहले शरद चंद्र ने मुझे बहुत प्रभावित किया।
ओके।
शरद चंद्र के उपन्यास मैंने पढ़े उस ज़माने में, परिणीता, चरित्रहीन, शेष प्रश्न, श्रीकांत, देवदास ये वगैरह, और और प्रेमचंद को भी पढ़ा साथ साथ। तो दोनों मुझे राइटर्स का ने प्रभावित किया, और लेकिन मुख्य रूप से मुझे शरद चंद्र उस टाइम ज़्यादा पसंद थे। अच्छा, उसी दौरान क्या था कि पढ़ने लिखने का एक दौर भी था, लोगों को काफ़ी लोगों की रुचि होती थी, लेकिन कुछ लोग केवल जासूसी उपन्यास पढ़ा करते थे और कुछ कुछ रोमांटिक जैसे गुलशन नंदा वाले उपन्यास पढ़ा करते थे।
हम्म
मेरी उनमें रुचि नहीं, पढ़े मैंने एक दो उपन्यास गुलशन नंदा के, लेकिन पता नहीं क्यों मेरी उसमें रुचि नहीं और मैं इन्हीं को पढ़ता रहा। और पब्लिक लाइब्रेरी में आप देखिए कि मैंने उस ज़माने में अमृतलाल नागर, भगवती चरण वर्मा, अपने ये जो इलाचंद जोशी, इनके सब लोगों के मैंने वहाँ उपन्यास पढ़े।
हम्म बिल्कुल। ये साहित्य की मुख्य धारा के लोग थे।
मुख्य धारा के लोग थे।
जी।
और वहीं से मैंने जो है ये इसका इस अपना तार सप्तक वगैरह देखा। पहली बार मुझे मालूम पड़ा भाई कोई तार सप्तक भी एक है, कवि है।
हम्म हम्म हम्म
उपन्यासों, अच्छा आगे के उपन्यास भी पढ़े तो उसमें मुझे नदी के द्वीप ने बहुत प्रभावित किया था उस टाइम। तो एक एज की उम्र की बात होती है, आप क्या प्रभावित करता है नदी के द्वीप, उनका अच्छा उपन्यास।
हम्म हम्म।
तो ये दौर था। इसी दौरान मैंने बताया काफ़ी हो जाने शुरू किया, कविता की ओर आकर्षित हुए। तो दो दशक तक आप ये समझिए सेवेंटीज और एटीज़ तक मेरी कहानी और कविता लगभग साथ साथ चलते रहे। और फिर दो दशक के बाद फिर ये मुख्य विधा जो है कविता ही हो।
आपका जो पहला संग्रह आया था शेष होते हुए, उसमें तो शायद वही उसी पहले वाले दौर की कविताएँ रही होंगी।
पहले वाले दौर की ही कविताएं। मैं ये ये सेवेंटीज़ में जो मैंने कविताएं लिखी थी, तो अच्छा सेवेंटीज़ में फिर क्या हुआ था कि <clears throat> दो चार साल तो ये चलता रहा, फिर नौकरी लग गई, तो नौकरी में जब चले गए, बाहर चले गए जयपुर से, तो वो परिवेश बदल गया।
हाँ।
वहाँ ऐसा परिवेश मिला नहीं। और फिर कुछ परिस्थितियाँ ऐसी रही कि मैं लिखना मेरा बंद सा हो गया, लेकिन पढ़ना बंद नहीं हुआ, पत्रिकाएँ में मंगवाता था साप्ताहिक हिंदुस्तान वगैरह।
हम्म। जी जी।
तो लेकिन मैं इससे मुख्य धारा से एक ढंग से थोड़ा गायब रहा लोगों में।
हम्म।
लेकिन एटीज़ का जो आया, एटीज़ में, शुरू में ही, अस्सी के दशक में, मैं वापस लौट के आया, क्योंकि जिसके मन में पहले से सारी चीज़ें हैं, वो कभी न कभी वापस निकल के आएँगी, रुकेंगी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने वा, फिर उससे आज देखिए, उन बात को चालीस साल हो गए, उसके बाद मेरी निरंतरता बनी हुई है। और फिर प्रारंभ में क्या हुआ था एटीज़ के अंदर कि उस वक्त आपको पता है कि रविवार निकला करता था एक साप्ताहिक, और बहुत प्रसिद्ध अखबार था।
जी। हम्म। हम्म।
मैंने उसमें कविताएँ भेजी, उसमें प्रकाशित हो गई।
हम्म।
अपने यहाँ जयपुर से जो है इतवारी पत्रिका निकला करती थी, मधुमती थी, इनमें मैं प्रकाशित हुआ। उसके बाद पहल, दस्तावेज़ वर्तमान साहित्य, उद्भावना हाँ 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 लय निकालते थे, बिंदु निकालते थे, बिंदु निकालते थे।
वो थे हमारे अपने जो प्रकाश जैन जी जिससे लहर निकालते थे या नंद बाबू जो बिंदु निकालते थे इवन जो कृष्ण चंद जी शर्मा ये कविताएँ करके हाँ ये वो निकालते कहानी वगैरह ये निकालते थे।
कहानी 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 नाम से हाँ एक कहानी वही निकाला, कविता निकाला।
जी।
वो क्या एटीज़ का वो जो माहौल था, वो एक बहुत अच्छा माहौल था साहित्य के लिए।
हम्म।
पूरे राजस्थान में नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि पूरे देश में, हिंदी प्रदेश के अंदर एक साहित्य का माहौल था अस्सी का दशक।
जी जी।
अस्सी के दशक में आप ये देखिए कि एक तरफ़ तो प्रगतिशील लेखक संघ, मैंने वहाँ भी जाना शुरू कर दिया था प्रगतिशील लेखक संघ में, उसकी गोष्ठियाँ होती रहती थी।
हम्म।
दूसरी तरफ़ अकादमी में आतुर साहब थे, प्रकाश आतुर।
प्रकाश आता।
और प्रकाश आतुर साहब के ज़माने के अंदर आप ये देखिए, इतने शिविर होते थे साहित्य के, जहाँ हम लोग मिला करते थे।
हम्म हम्म मिलता थे जी।
तो वो एक माहौल था। तो वहाँ से फिर एक मुख्य धारा में आ गए आप, सारे मित्र मिला करते थे।
हम्म। जी जी।
कभी अलवर हो रहा है साहित्य, सिरोही, अलवर, किशनगढ़, जोधपुर, सभी जगह। तो वो अस्सी का दशक बड़े अच्छे ढंग से गुजरा और उससे ही राजस्थान का एक माहौल बना, मित्रों से परिचय हुआ, एक मुख्य धारा में आए ये उस तरह का।
जी जी जी। नहीं उस दौर में विजेंद्र ऋतुराज नंद चतुर्वेदी जी नंद किशोर आचार्य ये सारे प्रमुख लोग थे जो उभर के आए हैं उस दौर।
हाँ ये सब सीनियर्स हमारे यहाँ प्रमुख लोग, वही नंद चतुर्वेदी, हरीश बादानी, तार प्रकाश जोशी, अपने ये ऋतुराज, विजेंद्र, ये सभी लोग मुख्य धारा के लोग थे और ये सीनियर पोइट्स हुआ करते थे।
जी जी। हाँ। जी। हम्म। थोड़ा बताएँगे आपने जब उस वक्त वापस दूसरे दौर में कविता की शुरुआत की तो किस तरह की कविताएँ आपको प्रभावित करती थी या कहना चाहिए कौन से ऐसे मुख्य पोइट्स थे जिनकी कविताएँ आपको एक मॉडल के रूप में, एक आदर्श के रूप में उत्साहित करती थी कि उन्हें पढ़ा जाए, समझा जाए और वैसी कविता लिखी जाए?
हाँ ये अस्सी के दशक में जब मैं लघु पत्रिकाओं के इनमें संपर्क में आया इसमें तो मुझे जो मुख्य रूप से जिन लोगों ने प्रभावित किया उसके अंदर देखिए नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, शमशेर बहादुर सिंह, ये मुख्य रूप से उन्होंने प्रभावित किया।
हम्म। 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 बहुत
और इसके बाद फिर हम जब पढ़ते चले गए तो फिर रघुवीर सहाय रघुवीर सहाय, विष्णु खरे, चंद्रकांत देवताले, ये इन सब लोगों ने प्रभावित किया इस केदारनाथ सिंह।
हम्म। हम्म।
तो ये एक पूरी पीढ़ी थी जो मतलब एक हिंदी जगत की, जो इन लोगों का प्रभाव भी बहुत पड़ा रघुवीर सहाय का। और आपको पता है रघुवीर सहाय और केदारनाथ सिंह का तो आने वाली पीढ़ी पे बहुत लंबा असर पड़ा था।
मेरे मुख्य कवि, प्रमुख कवि या कहिए प्रिय कवि मुक्तिबोध भी कभी आपकी आकर्षण में आए, आपकी पसंद में?
हाँ नहीं, मुक्ति मुक्तिबोध को मैंने पढ़ा है, लेकिन मैं मुक्तिबोध को मैं एक जटिल कवि मानता हूँ।
हाँ। जी।
मतलब वो जो बहुत बहुत उनके अंदर क्या है, घटा टोप बहुत है, और मैं जटिलता भी है, और उनके जो विचार संश्लिष्ट है, बहुत संश्लिष्ट है।
हाँ। हाँ नहीं, उनकी बंदिश बहुत संश्लिष्ट है।
तो उनकी कविताएँ मैंने पढ़ी है, मैं उनका पूरा जो खंड, जो रचनावली है वो है, वो एक बौद्धिक और बहुत वो है, वो बहुत प्रभावित करता है बहुत, लेकिन उसकी जैसी कविताएँ लिखना संभव नहीं है।
हम्म। हम्म। संभव नहीं है वो तो, ये तो ये तो जी जी बिल्कुल।
हाँ, कोई संभव नहीं था उनके। और वैसा वो देखिए, वो मुक्तिबोध की तो बात ही अलग है कुछ। वो
आपकी जो कविताएँ हैं उनमें जो सबसे बड़ी बात या कहिए सबसे आकर्षक बात जो लगती है वो आपकी साफ गोई और सादगी है। भाषा के साथ भी आप जिस तरह का बर्ताव करते हैं, मतलब जैसा कहना चाहिए जैसा जीवन है वैसी भाषा है। मतलब जो हमारे उस दौर के को बड़े कवि थे वो कहा भी करते थे कि जिस तरह का दिख रहा है उस तरह का ही दिख।
हाँ, कहा भी करते थे। हाँ,
तो उस तरह के पोइट्स के बारे में, उस तरह की कविता के बारे में आप की समझ किस तरह से बनी और एक पोइट के रूप में आपने जो वैसी कविताएँ लिखी, थोड़ा उसके बारे में कुछ मॉडल, कुछ कविताओं को ध्यान में रखते हुए अपनी बात बताइए।
मैंने आपको बताया कि जैसे कि उसको एक दौर तो सेवेंटीज़ का था।
जी जी।
<clears throat> जो मेरे पहले संग्रह में जो कविताएं हैं शेष होते हुए में, ये जो संग्रह है, इसमें ये दूसरा है दीवारों के पार कितनी दूर, ये जो संग्रह मेरा आया इसमें अपनी पहला इसके अंदर ज़्यादातर कविताएं वो हैं जो मैंने सेवेंटीज़ में लिखी थी।
हम्म। हम्म। हाँ। दूसरा जो आया था दोपहर की धूप वाला, हाँ। जी जी हाँ। शेष होते, हाँ हाँ। अच्छा।
तो इस पे उन आंदोलनों का प्रभाव इन कविताओं में दिखाई देता है।
है। हम्म।
लेकिन जब बाद का जो है वो फिर एक सहजता कविता में आती चली गई।
हम्म।
तो ये जो मेरा संग्रह है दीवारों के पार कितनी दूर, ये दूसरा संग्रह है मेरा।
हम्म। हम्म एटी फाइव में आया ये आपका।
ये ये नहीं, ये आया 91 में, ये आया था 85, ये 85 में आया।
हाँ, ये ये एटी फाइव में आया और वो नाइन्टी हाँ हाँ।
तो ये जो 85 में आया तो इसी पे मुझे पहला पुरस्कार सुमनेश जोशी पुरस्कार इसी पे 86 में पहली कृति पे देते हैं, पहली कृति पे मुझे ये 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 मिला।
जी जी। अच्छा हाँ। वो वो पहली कृति पे देते थे। हम्म। जी। हम्म।
तो मैं जिन लोगों से प्रभावित था, मैंने आपको बताया कि जैसे नागार्जुन, रघुवीर सहाय, इन लोगों से प्रभावित था, केदारनाथ सिंह वगैरह, इनसे प्रभावित था।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। हम्म हम्म।
इस
नहीं, भवानी प्रसाद मिश्र वगैरह की जिस तरह की जो अप्रोच रही है या भाषा रही है, काव्य भाषा रही है, उससे काफ़ी कुछ नज़दीक जाती हुई दिखती है आपकी काव्य भाषा।
हाँ हाँ वो दरअसल क्या है कि मेरी कविताओं में प्रारंभ में क्या तो मैं ये कविताएँ लिख रहा था, प्रारंभ में मुझे लोग कहते भी थे, कई आलोचकों ने कहा कि भाई ये तो बिल्कुल सीधी सपाट है, तो कविता है नहीं है, ये कविता नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
लेकिन मेरे दिमाग में नागार्जुन भी थे और भवानी प्रसाद मिश्र भी थे, भाई जैसा दिखता है वैसा लिख, तो ये ये बनी रही।
हम्म हम्म हम्म
और दूसरा क्या है कि मैं मान के चलता हूँ हर एक व्यक्ति की एक प्रकृति होती है, एक मानसिकता होती है, वो मानसिक रचना जो बनावट है वो उसी के अनुसार वो लिखता है।
हम्म हम्म जी।
तो वो मेरी शैली, मेरी जो बनी इसी तरह की, और बाद में यही शैली और यही सी बात की लोगों ने प्रशंसा की कि कविता तो ये ऐसी होनी चाहिए जो संप्रेषित हो।
हम्म
अच्छा, मेरा ये शुरू से ये रहा कि मैं अपने आप को कविता अभिव्यक्त करने के लिए लिखता हूँ, या मुझे नहीं तो कोई मजबूरी ऐसा लिखना ज़रूरी है, और नहीं कोई ऐसा है कि इसके लिए कोई हमको प्रतिष्ठा चाहिए दरअसल, और नहीं मैं रोज़ लिखता हूँ, नित्यक्रम नहीं मेरा कविता लिखना।
हम्म हम्म सही। हम्म हम्म
तो ये कविताएं जब मेरे दिमाग में आती हैं तभी मैं लिखता हूँ।
हम्म
ऐसा नहीं है कि साहब कोई मुझे कोई विषय दे दे और ये कहे साहब इस पर कविता लिखना है या करना, वो मेरे लिए संभव नहीं है।
जी। हम्म।
जो मैं लिख पाता हूँ और अपनी में
लेकिन एक बात मैंने मार्क की है कि समय के साथ जिस तरह के बड़े घटनाएं घटित हुई अपने आसपास, अपने देश काल में, तो वो भी कहीं ना कहीं आपकी लेखनी का आपका विषय बनी है।
नहीं, वो हमारा वो हमारा परिवेश तो प्रभावित करता ही है ना, वो प्रभावित करता है।
हाँ, प्रवेश प्रभावित।
सम, एक तो हमारा समाज और राजनीति, ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो आपको प्रभावित करती हैं ये।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
और जो ज़्यादा तो मेरी कविताएं ज़्यादा तो परिवेश जन्य है, जो परिवेश जैसा है वैसे है।
हम्म हम्म
और राजनीति की कविताएं हालांकि इतनी नहीं है, लेकिन वो प्रभावित करती है हमारे देश के उस करके।
हम्म। यहाँ तक कि जो जैसे जयपुर शहर है और इसके जो प्रमुख स्थान है या इस तरह के जो इंस्टीट्यूशन संस्थान है, वो तक भी जो आपके अपने जीवन काल में आप आपसे एक भावनात्मक रूप से जिनसे एक जुड़ाव महसूस करते हैं, जैसे मान प्रकाश टॉकी जैसी कविता आपकी है, तो ये इस तरह ये नहीं आपका अपना माहौल भी आपको कविता लिखने के लिए प्रेरित करता है।
हाँ, शहर। बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं यही कहना चाहता हूँ कि हमारा परिवेश, हमारा शहर, और शहर जैसे जयपुर शहर का मैं, हम लोग यहीं जन्म हुआ, मेरे पिताजी का भी यहीं जन्म हुआ, तो हमारा अपना शहर है, तो उसका जो माहौल रहा पूरा, तो वो कहीं न कहीं दिमाग में चलता रहता है कि पहले ऐसा था, ये चल रहा है, ये है।
हम्म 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 हम्म
आपको मैं बताऊं आपको कि उस ज़माने के अंदर जब हायर सेकेंडरी के में हम पढ़ रहे थे तो साहित्य के साथ साथ एक रुचि सिनेमा में भी पैदा हुई।
जी।
सिनेमा में भी वो, वो बात आई।
हाँ जी।
तो जयपुर शहर में उस वक्त कुल पाँच सिनेमा घर हुआ करते थे।
हम्म हम्म।
मान प्रकाश, प्रेम प्रकाश
जी।
मिनरवा, जो पहले भवानी टाकीज कहलाता था, पोलो विक्ट्री।
हाँ हाँ। हाँ।
तो ये जो सिनेमा हॉल थे, हम इनमें फ़िल्में देखा करते थे और ज़्यादातर पुरानी फ़िल्में कंसेशन रेट पे हम फ़िल्में देखते थे पुरानी फिफ्टीज़ की।
हम्म।
तो संगीत में फ़िल्में हुआ करती थी, आकर्षित करती थी।
हम्म।
दिलीप कुमार, देवानंद, राज कपूर की फ़िल्में काफ़ी प्रभावित करती थी।
हम्म।
तो जो मान प्रकाश टाकीज पे जो मैंने कविता लिखी तो उसका कारण ये था कि हम, हमारा शहर से एक भावनात्मक लगाव हो जाता है अपने शहर।
हम्म। जी जी।
तो इन सिनेमाघरों से हमारा एक लगाव था।
हम्म।
तो जब मान प्रकाश टाकीज जिस वक्त टूट रहा था और उसकी जगह मॉल बन रहा था तो जब मैंने उसको टूटते हुए देखा तो मुझे लगा कि मेरे अंदर कुछ टूट रहा है।
हम्म। टूट रहा
जिस सिनेमा हॉल के अंदर मैंने इतनी फ़िल्में देखी, जिनसे मैं इतना लगाव रहा, हम क्या है सिनेमा हॉल में केवल फ़िल्में देखने नहीं जाते थे।
हम्म हम्म।
हम लोग क्या होते जब फ़िल्म नहीं देखते, शाम के टाइम जब घूमने जा रहे हैं तो वहाँ बाहर जो पोस्टर लगे रहते थे, वो पोस्टर ही देखने चले जाते थे।
जी।
तो वो तो एक लगाव सा था। तो मैं आपको वो कविता आप कहें तो मैं मान प्रकाश टाकीज मैं आपको सुनाऊँ।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। वो बड़ी <laughs> दिलचस्प कविता है और बहुत लोग उसको कोट भी करते हैं।
कर हाँ कई कोट करते हैं और लोग कहते हैं कि ऐसे सिनेमा हॉल पे भी कविता आप लिख सकते हैं।
जी। हाँ हाँ।
तो ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएँगी कविता में।
अच्छा बताइए।
मैं ये कविता पढ़ रहा हूँ मान प्रकाश टाकीज।
जी। हम्म।
कहीं कोई आवाज़ नहीं थी, कहीं कोई आवाज़ नहीं थी, चुपचाप मर रहे थे स्वप्न।
हम्म। हम्म।
एक दोस्त ने पाश की पंक्तियाँ दोहराई, खतरनाक है सपनों का मर जाना।
वाह।
मैं आवाज़ सुन रहा था, वह सपनों के मर जाने की नहीं थी, स्मृतियों के ढहाए जाने की थी।
वाह।
मैं जो आवाज़ सुन रहा था, वह सपनों के मर जाने की नहीं थी, स्मृतियों के ढहाए जाने की थी।
ढह जाने की थी।
उस दिन मैं मिर्ज़ा इस्माइल रोड पर अजमेरी गेट से न्यू गेट की ओर जा रहा था। मुझे कुछ टूटने की आवाज़ आई। मुझे कुछ टूटने की आवाज़ आई। आवाज़ मेरे अंदर से आई थी, पर टूट बाहर रहा था।
बाहर रहा था।
आवाज़ मेरे अंदर से आई थी, पर टूट बाहर रहा था। मुझे नहीं मालूम मान प्रकाश टाकीज कितना पुराना सिनेमाघर था।
हम्म।
पहली फ़िल्म कौन सी लगी थी इसमें, पर जब मैंने होश संभाला तब से था। सुना था आज़ादी के आसपास किसी सेठ ने बनवाया था ये सिनेमाघर। आज़ादी के पंद्रह वर्ष बाद तक भी कुल पाँच सिनेमाघर थे जयपुर में। राम प्रकाश टाकीज सबसे पुराना सिनेमा जो पहले नाटक घर था, जो पहले नाटक घर था वह सबसे पहले बंद हुआ।
पुराना था जी। हम्म। वाह।
राम प्रकाश टाकीज सबसे पहले बंद हुआ।
हाँ बंद हुआ था जी।
मिनरवा जिसका पहले नाम भवानी टाकीज था फिर गंगा टाकीज हुआ।
हम्म।
पोलो विक्ट्री पोलो में विजय की स्मृति में बनवाया गया था पोलो विक्ट्री।
जी।
पोलो में विजय की स्मृति में बनवाया गया था पोलो विक्ट्री बुरी हालत से गुजर रहे थे।
हम्म।
बंद हो सकते हैं किसी भी दिन। अपवाद स्वरूप प्रेम प्रकाश टाकीज का। प्रेम प्रकाश टाकीज का नई साज सज्जा के साथ नया नाम हो गया गोलचा। मेरी आँखों के सामने बने नए सिनेमाघर मयूर शालीमार अंबर मयंक तब्दील हो गए कॉम्प्लेक्स में।
हम्म।
पूरा शहर परिवर्तित हो रहा है बाजार में। कॉम्प्लेक्स मल्टीप्लेक्स शॉपिंग मॉल और अपार्टमेंट्स में। एक एक कर ढहाई जा रही हैं पुरानी इमारतें।
हम्म।
एक एक कर ढहाई जा रही हैं पुरानी इमारतें जिनसे पहचाना जाता था ये शहर।
शहर।
जिनसे पहचाना जाता था ये शहर।
हम्म।
मजदूर ढहा रहे थे मान प्रकाश टाकीज।
हम्म।
मजदूर ढहा रहे थे मान प्रकाश टाकीज गिर रहे थे पत्थर मेरी आँखों के सामने। मैं याद कर रहा था पहली फिल्म जो देखी थी मैंने मान प्रकाश टाकीज में। मैं याद कर रहा था पहली फिल्म जो देखी थी मैंने मान प्रकाश टाकीज में शायद दिलीप कुमार की यहूदी। शायद दिलीप कुमार की यहूदी ये मेरा दीवानापन है या मोहब्बत का सुरूर।
हम्म।
दिल्ली का ठग गूंज उठी शहनाई चौदहवीं का चाँद जब प्यार किसी से होता है दिल एक मंदिर। कितनी भीड़ थी जब लगी थी ये फिल्में इस सिनेमाघर में।
हम्म।
प्यासा और मदर इंडिया जैसी ऐतिहासिक फिल्में भी मान प्रकाश टाकीज में ही लगी थी। कागज़ के फूल और तीसरी कसम का सन्नाटा भी झेला था मान प्रकाश टाकीज ने।
हम्म।
इन दिनों उन दिनों एडवांस बुकिंग नहीं होती थी टिकट ब्लैक ज़रूर होते थे। पौने दस आना का डेढ़ डेढ़ रुपया सवा रुपये का तीन रुपया।
हम्म।
नई फिल्म के तीन शो हुआ करते थे। दिन के बारह बजे कंसेशन रेट पर चला करती थी पुरानी फिल्में।
घटी दरों पर।
घटी दरों पे भी लिखा जाता था तो मैंने वो कंसेशन हाँ घटी दरों पे अखबार में अक्सर ऐसा आता था घटी दरों पर।
<laughs> जी। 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 जी, हम्म।
शहर के बीच और एक दूसरे के करीब थे मान प्रकाश टाकीज और प्रेम प्रकाश टाकीज।
हम्म।
दिलीप कुमार राज कपूर और देवानंद की ज़्यादातर फिल्में मैंने कंसेशन रेट पर इन्हीं समय सिनेमागृहों में देखी थी।
देखी थी।
मान प्रकाश में तीन बार देखी थी दिलीप कुमार की उड़न खटोला, मोहब्बत की राहों में चलना संभल के। यदि मान प्रकाश में नहीं मिलता टिकट तो दौड़कर प्रेम प्रकाश पहुँच जाया करते थे। एक बार हम तीन दोस्त, या देखिए, एक बार हम तीन दोस्त मान प्रकाश टाकीज में देखने गए कंसेशन रेट पर देवानंद की मुनीम जी। टिकट विंडो तक पहुँचने पहुँचने पहुँच गए, पर तीनों की सारी जेबें टटोलने के बाद भी कम पड़ गया एक नया पैसा।
ओहो।
सबकी जेबें टटोलने के बाद भी कम पड़ गया एक नया पैसा।
एक नया पैसा।
बुकिंग क्लर्क ने नहीं दिए टिकट।
हम्म।
हम भागकर पहुँचे प्रेम प्रकाश टाकीज। बिना ये देखे कि कौन सी फ़िल्म चल रही है, सीधे टिकट विंडो पर जाकर रुके। बुकिंग क्लर्क उदार था, ले लिया एक नया पैसा कम। फ़िल्म शुरू हो चुकी थी। अंधेरे में एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए, अंधेरे में एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए जाकर बैठे सीटों पर। क्षण भर बाद ही पर्दे पर दिखाई दिया देवानंद।
हम्म।
क्षण भर बाद ही पर्दे पर दिखाई दिया देवानंद। हम तीनों एक साथ चहक उठे, अरे इसमें भी देवानंद है, अरे इसमें भी देवानंद है।
जी।
हमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहा था। बाद में ज्ञात हुआ फ़िल्म का नाम दुश्मन था। दिन के बारह बजे वाला शो देखना हमारे लिए सुविधाजनक भी था, घर वालों को भी पता नहीं चलता था।
हम्म।
उन दिनों नई फ़िल्म लगने पर शो के घंटों पहले कतारें लग जाया करती थी। कई दर्शक तो सुबह से ही मंडराने लगते थे सिनेमाघर के परिसर में। विंडो खुलने पर हो जाती थी मारामारी, कईयों की फट जाती थी कमीजें। कुछ पहले से ही बनियान में होते थे, कुछ पहले से ही बनियान में होते थे।
हम्म।
वे बहुत कुशल होते थे विंडो तक पहुँचने में। विंडो तक पहुँचना भी एक कला का था, कला थी, ऐसे नहीं पहुँचा।
कला थी बिल्कुल। हम्म।
एक दूसरे पर चढ़कर सुरंग जैसी गैलरी पार कर सीधे कूद जाते थे खिड़की के सामने। भीड़ को नियंत्रित करने के लिए दो तीन हट्टे कट्टे कर्मचारी दर्शकों की गर्दनें पकड़कर लाइन में लगाते थे।
<laughs> जी।
मिल जिन्हें मिल जाता टिकट विजयी मुद्रा में प्रवेश करते थे सिनेमा हॉल में। कई बार हम यूं ही घूमने चले जाया करते थे मान प्रकाश टाकीज या प्रेम प्रकाश टाकीज परिसर में, जहां कांच के शोकेस में आने वाली फिल्मों के श्वेत श्याम पोस्टर हमें आकर्षित करते थे। सिनेमाघर परिसर में फिल्मी पत्रिकाओं और गीतों की किताबें बिछाकर बैठे रहते थे दुकानदार। हम बहुत देर तक पलटते रहते थे पत्रिकाएं, जिनमें प्रकाशित होती आने वाली फिल्मों की कहानियाँ, चित्र, चटपटे समाचार। दस नए पैसे में तीन नई या पुरानी फिल्मों के गानों की पुस्तिका मिलती थी। मैंने करीब सवा सौ पुस्तिकाएं एकत्रित कर ली थी।
मुझे आज भी याद है उस आदमी का चेहरा जो मान प्रकाश टाकीज परिसर में बेचा करता था फिल्मी पत्रिकाएँ। उसका आधा चेहरा, उसका आधा चेहरा जला हुआ था, भय पैदा करता था और वितृष्णा भी। हम अभिभूत थे उसकी फिल्मी ज्ञान पर। वह तुरंत बता सकता था कौन सा गीत कौन सी फ़िल्म का है, किसने लिखा है और किसने दिया है संगीत। कभी लगा बैठते शर्त तो समाधान के लिए उसी के पास जाते थे।
वाह।
मैंने पिछले बीस वर्षों से फ़िल्म देखना बहुत कम कर दिया। महीने में तीन या चार फ़िल्म देखने वाला तीन चार वर्षों में एक फ़िल्म देखता हूँ। मान प्रकाश टाकीज में आखिरी फ़िल्म देखी थी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे। मान प्रकाश में आखिरी फ़िल्म देखी थी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे। इस फ़िल्म में भी बहुत भीड़ थी पर भीड़ में अब वे चेहरे गायब थे जो एक एक पैसा एकत्रित कर आते थे फ़िल्म देखने में। पर भीड़ में वह चेहरे गायब थे जो एक एक पैसा एकत्रित कर आते थे फ़िल्म देखने। घंटों खड़े रहते थे लाइन में, फ़िल्म देखकर अंधेरे हॉल में बाहर निकलते, पर जिनकी चुंधियाई आँखों में होती थी चमक, जिनके कपड़े होते थे मुचे और मुसे हुए, जिनकी जेब में एक समोसा खाने जितने पैसे भी नहीं रहते थे शेष। पर फ़िल्म देखकर इतने संतुष्ट होते थे कि कई दिनों तक भूले रहते थे भूख प्यास। फ़िल्म देखने का एक क्रेज हुआ करता था कि फ़िल्म देख के सब कुछ लगता था कि सब कुछ मिल गया है।
वाह। हम्म हम्म। बहुत अच्छी बात जी।
लगातार गिर रहे थे पत्थर, अंतिम पंक्तियाँ हैं।
हम्म।
लगातार गिर रहे थे पत्थर, मैं अपनी आँखों के सामने स्मृतियों को ढहाए जाते हुए देख रहा था। क्या कहीं नहीं बचेगी, नहीं बचेगा कोई स्मृति चिन्ह?
हम्म।
क्या कहीं नहीं बचेगा कोई स्मृति चिन्ह? जिन इमारतों में टहलते हुए, बैठे हुए, हँसते हुए, गाते हुए, बातें करते हुए, प्रेम करते हुए, स्वप्न बुनते हुए समय बिताया था। समय बिताया था, क्या उन सभी स्कूलों, वाचनालयों, चाय घरों, सिनेमा घरों को ढहा दिया जाएगा? क्या प्रेम, आत्मीयता, मित्रता और स्मृतियाँ शेष रह जाएँगी सिर्फ़ कविताओं में?
बहुत है। ये मतलब जो संस्थान के साथ एक संवेदनशील व्यक्ति का जो रिश्ता बनता है, और ठीक है मन मनुष्य का अपने घर से अपने माहौल से तो होता ही है, लेकिन वो संस्थान भी उसे उसके उसमें जोड़ते हैं, इमारतें नहीं होती।
तो इमारतें केवल इमारतें नहीं होती हैं, केवल इमारत नहीं, वो पत्थर नहीं है, वो वो उसमें भी उसमें भी वो भी बोलते हैं, वो भी बोलते हैं।
हाँ जी। हाँ हाँ।
तो जो भी जैसे जैसे हम कोई पुरानी वो देखने जाते हैं इमारतें वगैरह, तो एक आज भी आकर्षित करती है।
बस सही। हम्म
इसी तरह जिन इमारतों से हम गुजरते हैं, हमारा जैसे कॉलेज है, हमारा स्कूल था, हमारी यूनिवर्सिटी है, तो ये हमको हमारी स्मृतियों में इस तरह गुथे हुए हैं कि हमको लगता है कि भाई ये वास्तव में जीवंत था वहाँ पे।
हम्म हम्म।
वो जीवंत इमारतें भी जीवंत होती हैं, वो सिनेमा घर हो, चाहे घर हो।
सही सही।
अब जैसे कॉफ़ी हाउस है, तो कॉफ़ी हाउस की भी एक जीवंतता रही है।
हम्म। जीवंत है। गोविंद जी, आपने अपने शहर पर या ऐसे संस्थानों पर तो कविताएँ लिखी, ये जो पूरा प्रदेश है या यहाँ की जो बोली बानी है, इसने भी कहीं आपको आकर्षित किया? कोई ऐसी कविताएँ भी आपने उस तरह की बुनी है, लिखी है, जो पूरे राजस्थान की लाइफ को, कल्चर को, उसको कहीं रिफ्लेक्ट करती हों? जैसे हालाँकि कोई बहुत आवश्यक नहीं है, त्रिलोचन बहुत कहते थे कि भाई आपकी कविता से पहचान होनी चाहिए कि आप वहाँ से आ रहे हैं।
हाँ। नहीं, मैं मैं जैसे शहर के बारे में बहुत सी कविताएँ हैं।
जी जी।
जयपुर शहर के का जो परिवेश रहा है, जो वातावरण रहा है, वो तो बहुत सारी कविताएँ हैं। मैं आपको बताऊँ इसमें।
आपकी बल्कि जो ये से बची हुई हँसी ये वाले संग्रह में जो कविताएँ आई हैं, भले वो उस तरह से नहीं, लेकिन उसमें जो आपकी बोली बानी है या हमारा जो अपना कल्चर है, वो वो बहुत बहुत अच्छे ढंग से रिफ्लेक्ट होता है।
हाँ हाँ। वो हाँ नहीं, वो वो तो आएगा, हर कवि में आना चाहिए, आता भी है, क्योंकि कविता कहाँ से आती है?
हाँ जी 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 जी
कविता अपने परिवेश से आती है, अपने जो वो जीवन चीज़ें हैं उनसे आती है, तो वो सारी चीज़ तो है इसके अंदर।
जी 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 हाँ। हम्म
कविता में अपने शहर के लोग आते हैं, इमारतें आती हैं, शहर के तीज त्यौहार हैं, इस तरह की सारी चीज़ें कविता में हैं।
हम्म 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 हम्म।
मैं आप कहें तो अब
ये जीवन दर्शन वाली भी कविताएँ आपकी बहुत अच्छी हैं।
अच्छी हाँ ये थोड़ी अलग है शायद आप कहें तो मैं इसमें से सुनाऊँ आपको।
हाँ हाँ हाँ। बत, बत, सुनाइए।
हाँ जीवन दर्शन की दो कविताएँ
हाँ।
हैं। ये
ये एक्चुअली आपकी अप्रोच भी है।
आज हाँ ये ये अपने अंदर की भी एक बात है और अपना व्यक्तित्व है।
जी हम्म
जीवन दर्शन है। जो चाहा था जीवन में वह नहीं मिला।
हम्म।
जो चाहा था जीवन में वह नहीं मिला। क्या चाहा था ये स्पष्ट नहीं रहा।
ये स्पष्ट नहीं रहा। वाह।
क्या चाहा था ये स्पष्ट नहीं रहा। जो मिला वह तो नहीं चाहा था।
हम्म बहुत अच्छे। ये पोइट्री इस तरह से आती है।
पोइट्री हाँ।
जी।
यश कौन नहीं चाहता? संपन्नता के बिना भी कोई जीवन है। स्वस्थ रहूँ, लंबी उम्र हो मेरी, ऐसे आशीर्वाद रहे मेरे साथ। जब तक प्रेम न हो, जीवन से मैं सब व्यर्थ है।
बहुत अच्छे।
ईश्वर के प्रति उदासीन नहीं रहा, नैतिकता, ईमानदारी, सच और झूठ परेशान करते रहे। मन से तो स्वच्छ हो नहीं पाया, तन को खूब धोया मैंने, दोस्तों का मिला साथ।
बहुत अच्छे हाँ।
यश मिला उन्हें जो संपन्न भी थे, सच और झूठ के भजन, ईमानदारी की ओढ़ी चादरें, धर्म का किया गुणगान। कर्म किया मैंने लेकिन फल की आशा भी की। कर्म किया मैंने लेकिन फल की आशा भी की, महत्वाकांक्षी नहीं रहा, भटकते रहना भी कब चाहा था।
बहुत अच्छे।
भटकते रहना भी कब चाहा था। इसी क्रम की दूसरी कविता है जीवन दर्शन की।
झूठ बोलना उसकी आदत में नहीं है, अक्सर सच ही बोलता है, बड़ा से बड़ा झूठ बोलने में झिझकता नहीं।
हम्म। हम्म।
झूठ बोलना उसकी आदत में नहीं है, अक्सर सच ही बोलता है, बड़ा से बड़ा झूठ बोलने में झिझकता नहीं। चोरी उसने नहीं की, खून भी नहीं किया किसी का। रिश्वत उसे कौन देता है, देते हैं उसके पद को, खुशी से देते हैं अपने स्वार्थ के लिए। ये जो कविता दूसरी है, एक विलोम है, जो उस कविता का विलोम, ये ये किसी अन्य पुरुष के लिए जैसे।
हम्म। जी।
वह कुंठित नहीं है, उसके व्यक्तित्व में आकर्षण है, स्वयं चलकर आती है स्त्रियां, शरीर की पवित्रता एक दकियानुसी विचार है, अपवित्र होता है मन। संपन्नता पर सभी का हक होना चाहिए, साधन महत्वपूर्ण नहीं है, कविता लिखने में नैतिकता का सवाल नहीं है, कविता तो जीवन दर्शन है।
बहुत अच्छे। हम्म हम्म। ये जो आपकी कविताएं हैं, जैसे मैंने कहा कि जो जो जिस तरह की सादगी में और एक महत्वपूर्ण या एक व्यंजना की को आप अचीव करने की कोशिश करते हैं, इसके अलावा जो दूसरी कविताएं हैं, क्या उनका भिन्न स्वर है या सारी कविताओं को आप इसी एक ईडियम में, मुहावरे में?
नहीं, कविताओं का भिन्न स्वर है, मतलब एक सी एक ही स्वर नहीं है। जैसे अभी आपने मान प्रकाश टाकीज और जीवन दर्शन दोनों अलग अलग तरह की कविताएं हैं।
ये दोनों अलग है, बिल्कुल बिल्कुल। जी।
<clears throat> और ठीक है कि ज़्यादा नमक की तरह जो ये संग्रह बात का, हाँ, ये मेरे जो मैं ये बताना चाहूँगा कि सबसे पहले मेरा 85 में जो ये शेष होते आया, उसके बाद 91 में दीवारों के पार कितनी दूर ये जो आया, और उसके बाद जो तीसरा संग्रह मेरा ये जो है उदाहरण के लिए आदमी,
ये इसमें ये जो नमक की तरह ये ये संग्रह है, ये आपका सबसे बाद बाद में आया है। जी। हम्म। हम्म। हाँ। ये दीवारों के पार धूप आया, हाँ। हम्म। हाँ, उदाहरण के लिए आदमी, हाँ।
ये तीसरा, ये नाइन, ये अट्ठानवे में आया था।
जी जी।
उसके बाद चौथा संग्रह जो बची हुई हंसी, जिसकी चर्चा ज़्यादा चर्चा हुई, किधर गया इसमें, तो वो तीन संग्रह के बाद जो चौथा संग्रह ये मेरा, हालांकि मेरे संग्रह में बहुत गैप रहा है, मैं निरंतर नहीं लिखता, कभी भी ऐसा नहीं कि लिखे नित्यक्रम नहीं है लिखने का।
हम्म। इसकी खूब चर्चा, ये ये पसंद किया गया बहुत, हाँ जी। जी। हम्म। हम्म।
तो ये जो हर संग्रह में मेरे छः सात आठ साल का एक अंतराल आया है इसके अंदर।
हम्म।
और उसके बाद पांचवा संग्रह मेरा जो 2014 में आया, बची हुई हंसी, बची नमक की तरह।
नमक नमक की तरह। जी।
तो इसके बीच में एक कहानी संग्रह मेरा प्रकाशित हुआ, जो मैंने जो प्रारंभ में कहानियाँ लिखी थी उसका मित्रों का भी कहना था, प्रकाशक का भी कहना था कि भाई आप ये कहानी संग्रह भी तैयार करें, और वो नदी कुछ कहती है के नाम से उसमें मेरी कहानियाँ प्रकाशित हैं।
हाँ। अच्छा। हम्म। जी जी।
और संयोग की बात है कि मेरा वो संग्रह और आपके उस संग्रह का एक साथ ही लीला मंडलोई जी ने जो है लोकार्पण किया था, तो दोनों का।
लोकार्पण किया। आपने आलोचना में भी तो कुछ काम किया है, समीक्षाएं तो मैंने बहुत सारी पढ़ी हैं आपकी, मतलब उसमें ज़्यादा कभी इस तरह की रुचि नहीं पैदा हुई कि उसे एक यूनिट के रूप में लाएँ?
हाँ नहीं, मैं दरअसल मैं खुद ही मानता हूँ कि आलोचना एक बहुत ही गंभीर और गहन काम है। मैं जो कर, मैंने जो किया है, मैं उसको देखा जाए तो आलोचना नहीं मानता खुद ही। वो समीक्षाएँ हैं, समीक्षा मैं करता रहा हूँ।
हम्म। समीक्षा। हम्म।
समीक्षा प्रारंभ से की है, जब भी कहानी हो या कविता हो मेरे पास आती है तो देखिए आलोचना तो आप जानते हैं अलग चीज़ है, समीक्षा अलग चीज़ है।
जी जी। हम्म। बिल्कुल
हम समीक्षा में फौरी तौर से कुछ चीज़ें बताते हैं, लेकिन आलोचना में तो आपको एक तो
हम्म। लेकिन एक एक विधा में आपने और काम किया, वो है व्यंग्य।
हाँ व्यंग मैंने भी किया
व्यंग में आपने काफी कुछ संग्रह भी निकला उसका, और काफी रुचि थी आपकी।
हाँ मेरा एक व्यंग में मेरा एक संग्रह है, बेदाग निकल जाना उनका।
हाँ। अच्छा।
इसके अंदर जो है, ये गल्प संग्रह मैंने इसको नाम दिया है तो इसमें व्यंग भी है और ललित निबंध भी है, दोनों इस तरह का है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
व्यंग में भी रुचि रही है मेरे, व्यंग में पढ़ने में तो व्यंग भी पढ़ता रहा हूँ, कविता भी पढ़ता रहा हूँ, व्यंग लिखने में हाँ व्यंग भी गहरी मारता माहौल है।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, गहरी मार करता है व्यंग। आज जिस तरह का माहौल है उसमें तो मुझे तो लगता है कि वही विधा सबसे ज्यादा प्रभावशाली रह गई है।
तो हाँ व्यंग व्यंग में विधा भी है और शैली भी है, दोनों बातें हैं।
शैली भी वो तो खैर, वो तो पोइट्री में भी है, वो तो कहानी में भी आएगी, तो वो जी वो है, बिल्कुल है।
हम्म हाँ। तो शैली के रूप में तो मेरी कविताओं में भी व्यंग आता है, व्यंग आता है शैली के रूप में, लेकिन जो विधा के रूप में मैंने भी मैंने लिखा है।
जी जी जी। अच्छा, ये आपका एक मीडिया से भी काफ़ी गहरा लंबा संपर्क रहा है। उस शुरू में जब पत्रिकाएं निकलती थी, साहित्यिक पत्रिकाओं से पहले अखबारों तक से आपका संबंध रहा। तो ये जो पत्रिकाएं या ये जो अखबार हैं, ये एक लेखक को बनाने में या उस रिश्ते को बनाए रखने में क्या भूमिका निभाते हैं आपकी दृष्टि से?
नहीं, ये भूमिका है एक लेखक को बनाने में साहित्यिक पत्रिकाओं की, अखबारों की इनकी भूमिका तो है ही।
हाँ। जी।
दरअसल हमारा जो साहित्य है, मैं जिसे साहित्य हम कह रहे हैं, वो तो लघु पत्रिकाओं के माध्यम से ही आ रहा है।
<clears throat> हम्म।
मुख्य धारा की जो पत्रिकाएं आजकल तो है ही नहीं।
जी जी।
किसी ज़माने में साप्ताहिक हिंदुस्तान, धर्मयुग जैसी पत्रिकाएं होती थी, उनमें साहित्य छपता था।
जी।
अब ऐसी कोई पत्रिका नहीं रह गई है।
हम्म।
अब लघु पत्रिका ही मुख्य है।
आठवें दशक में तो सारा मतलब जिम्मा एक तरह से इन लघु पत्रिकाओं ने ही संभाल लिया।
लघु पत्रिका ना।
जी।
और ये साहित्य के, मैं कहता हूँ कि जैसे अभी स्थिति ये है कि आम लोग साहित्य से क्यों नहीं जुड़ पाते हैं, उसका कारण भी यही है कि जो मुख्य धारा की पत्रिकाएं वो साहित्य नहीं छापती हैं और लघु पत्रिकाओं सबके पास पहुँच नहीं पाती हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इनकी ये तो मानना पड़ेगा इनकी एक सीमा है एक, तो लेकिन जो साहित्य है वो तो लघु पत्रिकाओं के माध्यम से है।
जी। एक तरीका उनका ये भी अच्छा है, मतलब जैसे पूरे देश भर से निकलती है ना, चाहे वो महाराष्ट्र से बम्बई से निकलती हो या पटना से निकलती हो या चंडीगढ़ से निकलती हो, पूरे देश के परिदृश्य को इन लघु पत्रिकाओं ने अपने अपने क्षेत्र की पत्रिकाओं ने कवर भी किया है। कुछ ऐसी पत्रिकाएं जो भी हैं जो पूरे देश में पहुंचती हैं।
पूरे देश को कवर करती हैं। हाँ हाँ है।
जी।
तो जैसे पहल जैसी पत्रिकाएं हैं और तद्भव जैसी पत्रिकाएं हैं, ये सभी पूरे क्षेत्र पर से
हाँ। जी। नहीं, उन्हीं में से राजेंद्र यादव जी वगैरह ने जो हंस वगैरह को जिस तरह से खड़ा किया या कथादेश जैसी पत्रिकाएं आई, तो ये इसी इसी बुनियादी रूप से तो, तो उसी कंसेप्ट में से निकल के आई।
हंस वगैरह। हाँ उसी के नहीं, उसी प्रयास के अंदर जयपुर से जो है डॉक्टर हेतु भारद्वाज ने पहले समय मात्रा का संपादन किया काफ़ी अरसे तक, और अब वो करीबन जो है बारह तेरह साल से एक पत्रिका अक्सर निकाल रहे हैं।
हाँ। जी। हाँ। जी। हम्म, अक्सर निकालते हैं।
आप भी जुड़े हुए हैं, उससे जानते हैं।
जी। हाँ, नहीं, खूब बहुत अच्छे अंक निकाले उसके।
तो मैं वो अच्छे निकाले, उसका भी जो लेटेस्ट अंक निकला था अक्सर उसका <clears throat> वो भी काफ़ी चर्चित हुआ।
जी। हम्म। जी जी, ये ये आपका रहा।
ये हाँ, ये जो पत, ये है, ये राजस्थान की हिंदी कविता पर केंद्रित अंक है, जिसमें आपका भी आलेख है, कविताएं भी हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल। जी जी जी।
तो इसको लोगों ने काफ़ी सहारा कि क्योंकि राजस्थान की हिंदी कविता पर समग्र रूप से ऐसा काम पहले कभी देखने को नहीं मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसे हेतु जी के साथ मैं भी जुड़ा हुआ हूँ बीस साल से साहित्यिक पत्रिका के अंदर उनके।
हम्म। हम्म।
तो
अच्छा, ये बताइए आप, तो ये जो साहित्य अकेडमी और इस तरह के जो बड़े साहित्यिक संस्थान हैं, रेडियो दूरदर्शन वगैरह, ये तो ठीक है सपोर्ट करते ही हैं, लेकिन इन संस्थानों की एक लेखक को बनाने में या लेखक को पहचान दिलाने में क्या भूमिका मानते हैं आप?
बिल्कुल भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका है।
जी जी।
आकाशवाणी या दूरदर्शन से कविताओं का प्रसारण या साहित्यिक वार्ताओं का जो प्रसारण होता है, उससे पहचान बनती है और लोगों तक बात भी पहुंचती है।
हम्म। हम्म।
और अकादमी का जो काम है वो भी यही काम है कि अपने राज्य के साहित्यकारों को आगे लाए, नए लोग जो आ रहे हैं उनको आगे लगाए। जैसे मैं हमारे राजस्थान साहित्य अकादमी में एक ज़माने में बहुत अच्छा काम हुआ है, और मधुमती उसकी एक पत्रिका है जो काफ़ी लोगों को सामने लाती है।
बिल्कुल। हम्म।
अभी भी अब मधुमती के अंक आ रहे हैं, इन दिनों काफ़ी अच्छे अंक आ रहे हैं मधुमती।
अच्छे आ रहे हैं। हम्म।
लेकिन ये ये चूंकि वहाँ पर एक जो नियुक्ति, एक राजनीतिक नियुक्ति होती है ना, उसके कारण वहाँ का माहौल बदलता रहता है, निरंतरता नहीं रहती है।
हम्म। निरंतरता नहीं रह पाती, एक स्तर नहीं बना रह पाता कई बार।
हाँ, इस तरह नहीं बन पाता है।
हाँ,
हाँ, उसका कारण यही है कि राजनीतिक नियुक्ति होती है, अध्यक्ष कभी कौन है कभी कौन है। तो लेकिन मैं कहता हूँ कि संपादक तो ये पूर्णकालिक होना चाहिए, अध्यक्ष है, और अध्यक्ष भी जो आते हैं, जो एक्टिव होते हैं, वो तो फिर भी जोड़ते रहते हैं।
सही बात। हम्म।
जैसे प्रकाश आथुर के टाइम जितना लोगों को जोड़ा गया साहित्य अकादमी से, उतना कभी ज़्यादा मैंने देखा नहीं।
हम्म हम्म।
तो भूमिका है, इसमें कोई शक नहीं है साहित्य अकादमी
जैसे जो हमारी दिल्ली की साहित्य अकादमी है, उसने ये ये प्रयत्न किया है, जो समकालीन भारतीय साहित्य वगैरह है, तो उसका एक बार संपादक जो चयन कर लिया तो वो एक लंबे टाइम तक रहता है।
ये है। हाँ, वो एक लंबे समय हाँ हाँ, उससे वो बन बना रहता है, एक स्तर बना रहता है, बना रहता है, और नए नए आने से फिर वो अलग हो जाता है मामला, जमता नहीं।
बिल्कुल एक स्तर बना रहता है। जी जी। हालांकि मधुमती के माध्यम से भी बीच बीच में जैसे नंद बाबू ने संपादन किया या ऐसे लोग सीनियर लोगों ने किया, तो वो हाँ।
हाँ हाँ हाँ, नहीं, वो तो लोगों को बीच में जाती थी संपादक के रूप में। हेतु भारद्वाज ने भी किया, आनंद चतुर्वेदी ने भी किया, और लोगों ने भी उसमें अच्छे अंक निकाले हैं उसमें से।
जी जी।
मुझे याद आता है कि तीन चार अंक करीब बीस साल हो गए होंगे उनको। एक अंक जो है नंद चतुर्वेदी पे था, एक नंद किशोर आचार्य पे था, और एक अंक जो है हरीश भादानी पे या किसी पे। तो वो अच्छे अंक निकाले थे मतलब उसने।
जी जी। वो किया है इन्होंने जो विधाओं पर जो निकाले हैं, इवन जो संकलन निकाले हैं, मतलब साहित्य अकेडमी ने ये काम वाकई में कई बार मुझे लगता है कि इस तरह की संस्था है तो ये संभव हुआ।
हम्म।
जिसे रेत पर नंगे पांव में मैंने संपादन किया, या उन्होंने पहले नंद बाबू ने किया या योगेंद्र किसलय जी ने किया, तो प्रदेश में जो अच्छा रचनात्मक वातावरण है, रचनाशील लोग हैं, उन उसको हाँ।
रेत पर हाँ वो आपने संपादित किया, रेत पर नंगे पाँव। अकादमी का यही काम है, अकादमी को ये काम महत्वपूर्ण काम है, यह काम अकादमी को करना चाहिए।
जी जी
लेकिन होता क्या है कि जैसे अभी अकादमी दो ढाई साल ठप पड़ी हुई है, कोई काम नहीं हो रहा, उसका कारण ये राजनीतिक नियुक्ति, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं हुआ।
जी जी। हाँ।
दो साल से न तो न तो पांडुलिपि का होगा प्रकाशन हुआ लोगों का, नए लोगों का, नहीं पुरस्कारों का हुआ, नहीं कोई कोई शिविर हुए, कुछ भी नहीं हो रहा,
हम्म। हाँ, गतिविधि बंद नहीं होनी चाहिए, मतलब उसकी जो निरंतरता बनी रहे तो संस्था भी बची रहती है, और इतने प्रदेश में इतने लिखने पढ़ने वाले लोग हैं तो वो एक जुड़ाव महसूस करते हैं उससे।
बंद। हाँ नहीं, मैं अकादमी, हाँ नहीं, मैं ये कहना चाहता हूँ इस विषय में कि जितनी भी राज्य में अकादमियाँ हैं, वो साहित्य अकादमी है, कला अकादमी है या नाटक अकादमी है, इन अकादमियों को राजनीति से दूर रखना चाहिए।
हम्म।
इनकी नियुक्तियों में राजनीति न करके, ताकि इनका काम निरंतर चलता रहे। ये राज्य के कलाकारों के प्रोत्साहन के लिए है, कोई राजनीतिक बनाने के लिए नहीं है, इसलिए इनमें वो नहीं होना चाहिए, मैं ये मानता हूँ।
हम्म। जी जी।
लेकिन हाँ, लेकिन माहौल ऐसा है, क्या किया जाए, वो बनती नहीं है बात। जबकि इनका उद्देश्य यही था, अकादमी बनाने का जो उद्देश्य था, जो जब स्वतंत्रता के बाद हमारे प्रथम प्रधानमंत्री नेहरू जी ने अकादमियों का जो किया, उसका उद्देश्य यही था कि किसी भी ढंग से जो है हमारे साहित्य की उन्नति हो, ये इसमें तो वो है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अब राजनीति भी आती है, क्या किया जाए।
अच्छा, ये जो विश्वविद्यालय वगैरह हैं या इस तरह के जो बड़े शिक्षण संस्थान हैं, इनका भी चाहे भले पाठ्यक्रम के माध्यम से साहित्य को आगे बढ़ावा देते हैं या संरक्षण देते हैं या कम से कम उसके लिए एक बड़ा पाठक वर्ग तैयार करते हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं? जैसे बहुत सारे हिंदी विभाग हैं या बहुत सारी विषयों के इस तरह की जो पढ़ाई
देखो, ये सारी चीज़ें देखिए निर्भर करता है कि वहाँ कौन बैठा है।
जी।
मतलब ये वहाँ जैसे हिंदी विभाग है, अब हिंदी विभाग का अध्यक्ष कौन है और उसकी कितनी रुचि साहित्य में है, कितनी नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म।
एक हम, आप भी जानते हैं कि जिन ज़माने में हम पढ़ा करते थे विश्वविद्यालय में, उस टाइम में बड़ी भूमिका होती थी विश्वविद्यालय की साहित्य के बारे में।
जी। हम्म।
अब उतनी नहीं रही।
हम्म। हम्म।
अब अब वहाँ कोई ऐसा काम नहीं होता कि वो साहित्यकारों को जोड़े।
जी।
पहले ऐसा होता था कि वहाँ भी गोष्ठियाँ होती थी और अपने प्रांत के साहित्यकारों को बुलाया करते थे, आज वो नहीं है।
जी।
तो ये अवमूल्यन तो सब जगह हुआ है, अकादमियों का भी हुआ है, विश्वविद्यालयों का हुआ है, वो वो चीज़ें अब रही नहीं। मैं कहूँगा आकाशवाणी और दूरदर्शन में भी वही स्थितियाँ आ गई हैं, पहले जो स्थिति थी आज नहीं है।
हम्म।
तो ये निर्भर व्यक्ति पे करता है कौन वहाँ बैठा हुआ है।
हम्म। हम्म।
वो जैसे आप थे दूरदर्शन पे, उस टाइम वहाँ जो वातावरण था, जो साहित्य का वातावरण था, वो आज है क्या?
जी।
आज नहीं।
गोविंद जी, ये जो लेखक लोग अपने प्रयत्न से इस तरह का जो काम करते हैं, जैसे चाहे आप अक्सर निकालते हो, तो ये एक तरह का लेखक का अपने प्रयत्न से ही है।
हाँ।
मुझे तो लगता है कि इसमें ज़्यादा संभावना है। यो भले आप सहयोग कर लें, इस तरह का कोई अगर सहकारी संगठन बना करके हम कर सकें, तो इसकी भी संभावना तलाश की जानी चाहिए।
नहीं, इसकी भी संभावना, इसमें है संभावना, और कुछ लोग करते भी हैं, ऐसा होता भी है, क्योंकि हमेशा आदमी कोई अकादमियों के भरोसे नहीं रहता और वो अपना काम भी करता ही है।
जी। हाँ। जी जी। हम्म।
जैसे आपने कहा अक्सर निकाल रहे थे अपने निजी प्रयासों से, इसीलिए जो संस्थाएं काम करती हैं बहुत सारी साहित्य के लिए, अब RAJASTHAN FORUM है, फोरम है, अब ये जो साहित्य और कला के लिए कर रहा है तो ये निजी संस्था है, कोई सरकार की थोड़ी है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह के काम निजी संस्थाएं भी करती हैं।
मेरे ख्याल से जो बड़े प्रकाशन संस्थान हैं वो वो भी साहित्य को बेहतर ढंग से प्रस्तुत करने में बड़ी भूमिका निभाते हैं।
हाँ वो भी निभाते हैं बिल्कुल, वो भी हाँ।
तो मतलब उनको भी एक लेखक को ध्यान में रखना चाहिए। और बल्कि अब अगर मार्केट में ही आकर के साहित्य को अपनी सार्थकता या मतलब अपनी आइडेंटिटी साबित करनी है, तो मुझे तो लगता है अब तो दौर जिस तरह का आ रहा है, जिस तरह के साहित्य उत्सव होते हैं, अब जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल होता है, हमारे यहाँ जो जन साहित्य उत्सव इस बार वो हो रहा है, पी एल एफ हो रहा है, या देश भर में इस तरह के हो रहे हैं, इनको भी लेखकों को मतलब बहुत ज़्यादा उससे कट के दूर रहने से काम नहीं चलेगा। इस इसमें चाहे आप जो भी आपकी भूमिका बनती हो, मुझे लगता है कि इसमें इस संभावनाएं देखनी चाहिए।
देखिए फेस्टिवल्स के बारे में तो एक <clears throat> अलग ही धारणा है बनी बनी हुई है।
जी। नहीं, वो मार्केट के हैं, सही सही बात है।
हाँ मार्केट के और कमा कमा और वहाँ तो एक बाजारवाद है, मतलब इतना बड़ा आयोजन कुछ करते हैं तो उसके लिए पैसा भी चाहिए।
हाँ, वो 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 कमाने के लिए आए हैं। हाँ जी। जी। हाँ, तो इसीलिए तो उसकी कंपटीशन में आज लेखकों ने अपने अपने संगठन खड़े किए, अपने आयोजन शुरू किए।
हाँ
मतलब पहल जैसी पत्रिका बड़े बड़े आयोजन अपने लेवल पर करती है, या ऐसे ऐसे जो करते हैं, या आप कल को आप मान लो एक्सर के मंच से अगर इस तरह का काम करते हैं, तो ये तो निश्चित रूप से लेखकों को ही केंद्र में रख करके किया जाएगा।
हाँ, लेखकों को कोई केंद्र में रखा जाएगा, लेकिन इसके लिए पूंजी की भी आवश्यकता होती है।
जी।
और अगर मान लो उसमें पूंजी निवेश करने वाला कोई कौन है, ये भी निर्भर करता है वो किस ढंग से चलता है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें तो है, लेकिन निजी प्रयास मैं कहता हूँ वो करते रहना चाहिए, वो हम उसके रहे भरोसे नहीं रहे।
जी।
लेखक संघ भी ये काम कर सकते हैं, लेखक संघ भी ये काम करते हैं, अकादमियाँ तो करती ही हैं।
हम्म।
तो इस तरह
मैंने तो ये भी एक अच्छी प्रैक्टिस या कहिए अच्छी शुरुआत के रूप में देखा कि कई ऐसे जो फोरम हैं, जो जैसे हमारा RAJASTHAN FORUM ही है, ये ये जिस तरह का काम कर रहा है पिछले एक अरसे से, या जैसे कुछ फाउंडेशन इस तरह के बन गए हैं, वो भी इस तरह के कुछ आयोजन करते हैं। मुझे लगता है कि अब धीरे धीरे इस तरह के एक एक समानांतर साहित्य का माहौल बनाने का काम कई लोगों ने अपने जिम्मे लिया है और उसमें लेखकों ने मतलब गहरी दिलचस्पी भी ली है, उसके प्रति सतर्क भी हैं, वो भी होना ज़रूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें उनका इन्वॉल्वमेंट जो है उससे उसमें गुणवत्ता पैदा करता है।
हाँ नहीं, वो करता है, निश्चित रूप से करता है, लेकिन वहाँ भी क्या होता है कि वहाँ भी एक चीज़, वहाँ भी एक व्यक्तिवाद कई बार हावी हो जाता है।
हाँ जी।
इन संस्थाओं में, निजी संस्थाओं में व्यक्तिवाद कई बार हावी होता है और वो जो व्यक्ति जिसके हाथ में डोर है वो फिर अपने हिसाब से काम करता है और वो, मैं तो ये कहता हूँ कि वो कई बार तो कई लोगों की उपेक्षा तक भी करता है वो उसको बनाने में।
हम्म। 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 हम्म।
तो लेकिन फिर भी वो प्रयास अच्छे हैं, करना चाहिए, वो करना चाहिए।
करना चाहिए, क्योंकि देखिए कुछ गतिविधि होगी ना उसी में से क्वालिटी निकलेगी, गुणवत्ता की चीज़ें उसी में से आएगी।
हाँ, गतिविधि
और अपन भी जब एक, एक लेखक भी शुरू करता है तो मतलब सारी चीज़ें उसकी कोई एक ही स्तर की हो ऐसा नहीं है, उसका एक
हाँ, ये तो है, सब एक, एक सा नहीं होता हमेशा।
जी। हाँ, हाँ।
जब कोई कोई व्यक्ति लिखता है तो उसमें से कुछ ऐसा भी होता है कि जो मैं आपको एक कविता सुनाना चाहूँगा आखिर में।
हाँ। जी। जी जी पर स्वागत।
ये ये जो हम अभी जो बातचीत कर रहे हैं ना, ये जो साहित्य में एक तरह का, एक तरह की राजनीति जो है और और संस्थाओं, हाँ हाँ
हम्म हम्म। नहीं, अब राजनीति ने पूरे जीवन को प्रभावित किया तो साहित्य भी कहाँ बचेगा, वो वो भी उसकी उसके उस पर भी असर पड़े पड़ेगा ही।
हाँ, पढ़ रहा है ना, पढ़ता है, लेकिन वो जो वो ही उन संस्थाओं को खराब भी करता है, उन संस्थाओं का फिर वो, वो हो जाता है।
जी जी। जी जी। हाँ, बस उस उसके बारे में जागृत करते रहना चाहिए, चेतना विकसित करना करनी चाहिए, याद दिलाते रहना चाहिए।
हाँ, मेरी एक कविता है कला में गणित, ये आप देखिए।
जी जी। सुनाइए।
मैं गणित में बहुत कमज़ोर था, यदि मेरी गणित अच्छी होती तो शायद मैं इंजीनियर होता।
हम्म। हम्म।
मैं गणित में बहुत कमज़ोर था, यदि मेरी गणित अच्छी होती शायद मैं इंजीनियर होता। गणित में अनुत्तीर्ण होते रहने पर मैं कला वर्ग में आ गया।
हम्म।
विश्वविद्यालय की परीक्षाओं में उत्तीर्ण होता चला गया। मुझे मास्टर ऑफ आर्ट्स की उपाधि भी मिल गई, पर गणित में कमज़ोर ही रहा।
हम्म।
मैं कह रहा हूँ जो जो हमारी संस्थाओं में इनमें एक गणित है, एक राजनीति पे, उस पर मैं बात करना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
बीज गणित एवं रेखा गणित से तो छुटकारा पा लिया, लेकिन जीवन के गणित में फंस गया।
हम्म। ओ वाह।
बीज गणित एवं रेखा गणित से तो छुटकारा पा लिया, किंतु जीवन के गणित में फंस गया।
हम्म।
संबंधों में गणित, मित्रों में गणित, साहित्य में गणित, कला में गणित, हम सब जगह गणित है एक।
हम्म। वाह। हम्म।
सम्मान में गणित, अपमान में गणित, पुरस्कार में गणित, तिरस्कार में गणित।
हम्म। हम्म
मेरा सोचना गलत था कि गणित अच्छी होने पर इंजीनियर बना जा सकता है।
हम्म।
सच तो ये है कि कुछ भी बनने के लिए गणित अच्छी होना ज़रूरी
बहुत बहुत अच्छा अंतिम में एक छोटा सा सवाल कि हमारी जो नई जनरेशन आ रही है लिखने पढ़ने वालों की, उसके लिए एक वरिष्ठ कवि के रूप में, एक लेखक के रूप में आप क्या सलाह देते हैं, उन्हें क्या करना चाहिए, किस तरह से अपने को तैयार करना चाहिए?
है। हाँ। देखिए, उपदेश देने की स्थिति में तो मैं नहीं हूँ, लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि आज का जो युवा वर्ग है उसको हम ये मान के चलते थे कुछ दिनों तो पहले तक कि आ, कि कैरियरिस्ट है और उसकी कला और साहित्य में रुचि कम है, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म।
मैं ये देख रहा हूँ कि नया युवा वर्ग भी आ रहा है उसको, और मैं उनको ये कहूँगा कि वे अपना पुराना साहित्य भी पढ़ें नए के साथ, और उससे सीखें कि किस तरह का हमारा साहित्य है, उसमें कितनी साहित्य के अंदर जो भी नैतिकता है ये है, इनका ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
पुराना साहित्य उनको ज़रूर पढ़ना चाहिए।
बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छे ढंग से गोविंद माथुर जी ने अपने साहित्य के बारे में, अपने समय के बारे में और भावी समय में किस तरह की चुनौतियां हमारे सामने हैं, इस सब पर बहुत खुलासा बात की। गोविंद जी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद, आप पधारे और आज की इस Desert Soul को आपने सार्थक बनाया।
धन्यवाद। जी, आपका भी।
बहुत बहुत धन्यवाद।